राजस्थान के लोग गाय के साथ ही ऊंट, भैंस और बकरियों को भी पालते हैं ताकि उनका जो जीवन है वो चलता रहे, आजीविका चलती रहे। लेकिन बदलते दौर में पशुपालन का व्यवसाय धीरे धीरे अब कमजोर पड़ने लगा है। लोग इस व्यवसाय से दूर होने लगे हैं। सरकार ने वैज्ञानिक तरीके से पशुपालन को बढ़ावा देने के लिए भेड़ बकरी पालन प्रशिक्षण शिविर शुरू किया है, जिसके जरिए पशुपालकों को भेड़ बकरी पालन की विस्तार से जानकारियां दी जा रही है। ऐसा ही प्रशिक्षण Didwana जिले में चल रहा है। मौलासर में स्थित कृषि विज्ञान केंद्र में चल रहा है, जहां जिले भर के पशुपालकों को इस तरह से पशुपालन से जुड़ी अहम जानकारियां दी जा रही है।
कृषि के साथ पशुपालन व्यवसाय भी किसानों की आय का एक बड़ा जरिया माना जाता है, लेकिन बदलते दौर के साथ पशुपालन व्यवसाय में धीरे धीरे कमी आती जा रही है। लेकिन आज हम खड़े हैं Didwana जिले के मौलासर के कृषि विकास केंद्र में, जहां पशुपालकों को भेड़ बकरी पालन का प्रशिक्षण दिया जा रहा है ताकि किसानों की जो आय है उसको बढ़ाया जा सके। क्या है ये पूरा कार्यक्रम और क्या है ये प्रशिक्षण, किस तरह से पशुपालकों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है, क्या इसका योजना का उद्देश्य है, ये जानने के लिए मौजूद है हमारे साथ। सर, आप बताइए, क्या नाम है आपका?
सर, मेरा नाम डॉक्टर धीरज कुमार बागड़ी है।
सर, ये जो प्रशिक्षण चल रहा है, क्या है इस प्रशिक्षण का उद्देश्य और क्या पशुपालकों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है?
सर, ये सात दिन का हमने व्यवसायिक भेड़ एवं बकरी पालन पे एक ट्रेनिंग रखा गया है, प्रशिक्षण है। इसका मेनली जो उद्देश्य है तो किसानों को भेड़ बकरी पालन के बारे में वैज्ञानिक तरीके से, सर जो परंपरागत है भेड़ बकरी पालन वो तो किसान करता ही है, लेकिन जो वैज्ञानिक तरीके का मतलब ये होता है कि आप उनको अच्छे ढंग से उनका मैनेजमेंट कैसे कर पाओ, जैसे उनका बेस्ट आवास प्रबंधन हो, उनका चारा दाना पानी का उसका आहार क्या है, कौन कौन से बेस्ट चारे हैं जिनसे उनका जो किसान की लागत भी कम आए उसमें और उनका जो उत्पादन है, उनके जो जानवर है वो एनिमल है जो अच्छा उत्पादन कर सकें। उसके बाद में उनकी हेल्थ केयर जो कि अभी बीमारियों का जो प्रकोप, अगर बीमारियों को अपना अच्छे तरीके से ढंग से उसको मैनेज कर लेते हैं तो उनका क्या है जो उत्पादन है वो बरकरार रहता है। अभी जैसे मानसून का, <clears throat> का टाइम है तो उसमें कैसे टीकाकरण लगते हैं, कई टाइप की बीमारियां होती है। अभी ये जो मौसम है अभी सर्दी का है तो इस टाइम भी बीमारियों का काफी खतरा रहता है, तो उसके लिए भी पशुओं को कौन कौन सी बीमारी होती है, उसका कैसे इलाज करें, वो सारी जानकारी हम यहाँ देते हैं। उसके बाद में क्या इनका नस्ल का है, ब्रीडिंग प्रोग्राम क्या रहता है, ठीक है, इसका हेल्थ केयर प्रोग्राम वो रहता है, उसका मार्केटिंग क्या रहता है, तो विभिन्न पहलुओं पे इनको हम अध्ययन देते हैं यहाँ पे। इसके बाद एक योजना चलाई गई है सर, जो केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई है, जो राष्ट्रीय पशुधन मिशन है उसका नाम है। उसमें ये किसान अपना जो फार्म लगाते हैं उसमें इनको एक सात दिन की Training की आवश्यकता होती है, तो वो हम यहाँ इनको दे रहे हैं अभी, तो उसको हम इनको सर्टिफिकेट देंगे सर, जो ताकि ये अपना फार्म भर सके।
सर, जो आप प्रशिक्षण दे रहे हैं उसके बाद सर्टिफिकेट देंगे, तो किसानों की आय बढ़ाने के लिए जो पशुपालक भी हैं, इनकी आय बढ़ाने के लिए किस तरह से लाभदायक होता है?
जी सर। सर, इन किसानों की नो डाउट ये जो इधर बेल्ट है सर, इधर क्या है, पानी धीरे धीरे कम होता जा रहा है, ग्राउंड लेवल वाटर। तो अब किसानों के पास एक विकल्प है कि पशुपालन, और पशुपालन ऐसा है कि जो कम खर्चे में अच्छा मुनाफा किसानों को मिलता है। तो अभी सर आय दुगनी की अगर अपन बात करें तो आप इसमें देखिए कि ये मैंने अभी काफी किसानों से बात की है, तो लगे सर इसमें ये एक ऐसा व्यवसाय है कि हम इसमें दो रुपए लगाते हैं तो हमें दस रुपए मिलते हैं। तो ये बहुत अच्छा व्यवसाय है, इसमें पूंजी कम लगती है, आसानी से घरेलू जो अपने घर पे महिलाएं होती है वो भी इस व्यवसाय को आसानी से कर लेती है। तो ये पशुपालन यहाँ इस क्षेत्र के लिए भेड़ बकरी पालन बहुत अच्छा है और इसमें पूंजी की कम आवश्यकता होती है।
लेकिन सर, बदलते दौर में पशुपालन से लोग दूर होते जा रहे हैं। किसानों की आय का एक जरिया पशुपालन होता था और नागौर जिले की बात करें, अब अविभाजित नागौर जिले में कई तरह के पशु मेले लगते थे, लेकिन उनमें भी कमी आती जा रही है क्योंकि लोग पशुपालन से दूर होते जा रहे हैं। तो ऐसे में इस प्रशिक्षण के माध्यम से किस तरह से आप उनको प्रोत्साहित करते हैं?
जी सर, मैं आपको मैंने जब से यहाँ पोस्टिंग मेरी 21 मई 2022 की है, मैं यहाँ पे आया, मैंने हमने कम से कम ऐसे सेवन डे Training प्रोग्राम यहाँ पे आठ से नौ ऑर्गेनाइज किए हैं सर। तो उसमें आपको मैं एक चीज़ बताऊं, हमने ये यहाँ पे जो Goat Farming का एक इकाई यहाँ पे यूनिट स्थापित किया है, इसको देख के और जो हमारे Training प्रोग्राम में जो पार्टिसिपेंट आते हैं किसान, तो हमारे आसपास की मैं बात बताऊं, यहाँ पे पंद्रह से बीस किसान ऐसे हैं जो सोजत गोट प्योर नस्ल इसका फार्म शुरुआत कर चुके हैं सर, जो मौलासर के आसपास के किसान हैं, और वो अभी अच्छी उनकी जो एनिमल है वो वृद्धि भी हुई है उनमें, वो वहां से दस से पंद्रह लेके आए थे, आज उनके पास पच्चीस पच्चीस तीस तीस हो गए हैं और बहुत कम टाइम में। तो किसान को हमें हम यहाँ ये हमारा प्रोत्साहन करने का जरिया है। और काफी किसान अब आप देख रहे हो अभी ये जो प्रेजेंट में Training प्रोग्राम चल रहे हैं यहाँ पे, यहाँ सर सत्तर पार्टिसिपेंट है और ये हर जगह के हैं, पूरा आप लाडनू, कुचामन, नावा, मकराना, सीकर, आप अजमेर, किशनगढ़, यहाँ तक कि सर बारह जिले के अंता से भी यहाँ पार्टिसिपेंट आते हैं सर। तो ये जागरूकता बहुत अच्छी फैल रही है लोगों में इस व्यवसाय के प्रति, और वो लोग इसको व्यवसाय करने के लिए बहुत अच्छे से तैयार हैं सर, ये कर रहे हैं।
हमारे साथ कुछ पशुपालक भी हैं, इनसे भी जानते हैं कि जो Training इनको मिली है इसका किस तरह से उनको लाभ मिलेगा और किस तरह से पशुपालन को ये बढ़ाएंगे। क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम गोविंद राम गुज्जर है। मैं ग्राम बाटलिया, तहसील नावा, जिला कुचामन Didwana है सर मेरा। हम यहाँ अनुसंधान केंद्र मौलासर और ये जोधपुर विश्वविद्यालय के अधिकृत है सर। तो हम यहाँ डॉक्टर धीरज कुमार बागड़ी जी की उपस्थिति के अंदर हम जो Training प्रशिक्षण ले रहे हैं, तो इसके अंदर तमाम प्रकार के हमें जो नस्ल, नस्लों के बारे में ज्ञान बताया गया है। जैसे हमारे नावा कुचामन की नस्ल है गुजरी नस्ल, और सोजत की नस्ल जो अभी आपने देखा है सर ये, और करौली नस्ल है, सिरोही नस्ल है। जैसे सोजत नस्ल को शाहपुरा साइड के अंदर इसको स्थानीय भाषा के अंदर माकड़ी नस्ल भी बोलते हैं। तो किसानों को ये बताया जा रहा है कि आप पशुपालन तो कर रहे हो लेकिन उनकी आय नहीं हो रही है, तो आय नहीं होने का कारण क्या है, उसका रीजन क्या है। तो उनके तमाम बार ये बताया जा रहा है कि आप उनको इस समय पे उनको आप दवा दो, इस समय पे आप उतनी मात्रा में उनको चारा दो। कई कई किसान भाई क्या करते हैं, खाने से आवश्यकता के अनुसार उनको डबल चारा डाल देते हैं कि उसमें उसको दाना पानी डालते हैं, देना तो उसको ढाई सौ ग्राम है, लेकिन मेरी बकरी ज्यादा मोटी हो जाए उसको एक किलो डाल देता है। तो ज्यादा खाने से नहीं तो उनको लिमिट मात्रा में हर चीज उनको बराबर की मात्रा में संतुलित उसको खिलाया पिलाया जाए, और सर्दी और मौसम के अनुसार उसको किस प्रकार उनके रख रखाव के लिए जो आप बना रहे हो आवास उनका, तो उसको रखा जाए। जो बकरियां प्रेग्नेंट बकरियां उनको अलग रखा जाए, जो छोटे बच्चे उनके हैं उनको अलग रखा जाए। तो उनको सर्दी के बचाव के लिए आपको हर प्रकार के तमाम उपाय करने हैं। तो हर प्रकार की यहाँ जानकारी हमको यहाँ पे दी जा रही है।
आप बताइए, क्या नाम है आपका?
मोहन राम नाम है।
मोहन राम जी, किस तरह की आपको जानकारी मिली और पशुपालन जो एक व्यवसाय है उसमें किस तरह से इस प्रशिक्षण के बाद आपको लाभ हो सकता है, किस तरह से यह सहायक सिद्ध हो सकता है?
देखिए, एक तो कृषि विज्ञान के अंदर मौलासर में ये जो सात दिवसीय प्रशिक्षण हो रहा है, इसमें आकर हमने ये चीज अपने आप को चेक करते हुए ये जांची है, परखी है कि वाकई किसान को सबसे ज्यादा घाटा होने का कारण है उसका ट्रेंड नहीं होना, उसके पास में जानकारियों का अभाव होता है। किसान अगर अपना प्रबंधन करना ठीक से समझ जाता है तो वो बहुत अच्छे मुनाफे में आ सकता है। यहाँ पर प्रशिक्षण में डॉक्टर धीरज कुमार बागड़ी जी ने हमें पांच प्रकार के प्रबंधन के बारे में बताया और मैं समझता हूं नस्ल प्रबंधन, आवास प्रबंधन, चारा प्रबंधन, बीमारी प्रबंधन और बाजार प्रबंधन, इन पांचों प्रबंधन पे किसान ने सही तरीके से समझ लिया और सही Training ली तो निश्चित रूप से किसान अपने आय को काफी बड़ा इंक्रीज कर सकता है। ये हमने यहाँ पर आकर बिल्कुल देखा है।
आप कितने समय से पशुपालन का व्यवसाय कर रहे हैं और उसमें अभी तक आपको कितना लाभ मिला और आगे जो आपकी योजना है उसको क्या किस तरह से आप देखते हैं?
देखिए, मैं एक किसान परिवार से हूँ और आपको बता दूं कि किसानों का एक संगठन है, उसका दायित्ववान कार्यकर्ता भी हूँ। लेकिन मैं मेरे तो खैर पूर्वजों से ही खेती किसानी चलती आई है तो पशुपालन भी चलता आया है। लेकिन जो अब तक का जो पशुपालन करने का हमारा जो तरीका था और यहाँ पर आकर जो सीखा है उसमें काफी भिन्नता है। अगर यहाँ पर आकर सीखा है, उस ढंग से अगर पशुपालन करना सीख लिया तो निश्चित तौर से किसान अच्छे मुनाफे में आ सकता है।
आप बताइए, क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम चुनीलाल है, मोला से बिलोंग करता हूँ।
चुनीलाल जी, किस तरह का आपको प्रशिक्षण मिला और आप किस का, किस पशु का पालन करते हैं?
सर हमें गाय, भैंस, भेड़, बकरी सारों का पालन करते हैं, लेकिन हमें यहाँ आके ऐसा अनुभव हुआ कि हमें जानकारी का अभाव है, तो नस्लों के बारे में कमी है। हमारे पूर्वज भी पशुपालन करते आ रहे हैं, खेती बाड़ी करते आ रहे हैं, लेकिन इनमें हमें जानकारी की कमी थी। जो हमें आके पता चला कि इनका प्रबंधन कैसे करना है, इनका आवास कैसे करना है, इनको चारा कौन सा डालना है जिसको इनको संतुलित आहार मिले, जिससे हमारी बकरी या भेड़ ग्रोथ करे। इसी सारों से बाजार कहाँ मिलेगा, इनको सारी चीज़ें के बारे में जानकारी मिली। इससे मैं से ऐसा अनुभव करता हूँ कि हमें काफ़ी हद तक फायदा होगा इससे, और हमारे मिलने वालों को भी फायदा होगा, जिनके हमारे देखेंगे, सीखेंगे, एक कंपटीशन होगा। हमारा मौलासर कृषि विज्ञान केंद्र आने पे हमें हमारे किसानों को काफ़ी जानकारी मिली है लोगों के घास के बारे में, कौन सी घास करनी चाहिए, कौन सी भेड़ पालनी चाहिए, किस नस्ल को हमें अच्छे बाजार मिलेगा, ये काफ़ी जानकारी में मिली है सर।
तो ये थे क्षेत्र के पशुपालक जिनको कृषि विज्ञान केंद्र में पशुपालन का प्रशिक्षण दिया गया है ताकि इनकी आय में वृद्धि की जा सके और पशुपालन के जो वैज्ञानिक तरीके हैं उनसे अपना पशुपालन बढ़ा सके। तो देखना होगा आने वाले समय में किस तरह से इन पशुपालकों की, किसानों की आय में वृद्धि होती है और पशुपालन व्यवसाय किस तरह से आगे बढ़ता है। Didwana से जहीर अब्बास उस्मानी, NDTV.